Jet इंजन ताकत का अजूबा। ये अद्भुत मशीनें विज्ञान और इंजीनियरिंग का एक बेहतरीन उदाहरण हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि इतने बड़े बड़े Jet विमान आसमान में कैसे उड़ते हैं? यह सवाल जितना साधारण लगता है, इसका जवाब उतना ही रोचक और जटिल है। ये कमाल की मशीनें बहुत ज्यादा ताकत बनाती हैं, जो इन भारी विमानों को जमीन से ऊपर उठाकर हवा में उड़ा सकती हैं। Jet इंजन की ताकत और उसकी कार्यप्रणाली वाकई में अद्वितीय है। चलो, आज हम Jet इंजन की दुनिया में जाते हैं और समझते हैं कि ये कैसे काम करते हैं। Jet इंजन के अंदर कई जटिल हिस्से होते हैं, जो मिलकर इसे इतना शक्तिशाली बनाते हैं। Jet इंजन को सर फ्रैंक व्हिटल ने बनाया था और आज ये मॉडर्न विमानन का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। सर फ्रैंक व्हिटल ने 1930 के दशक में इस इंजन का आविष्कार किया था और तब से लेकर आज तक इसमें कई सुधार और उन्नति हुई है। Jet इंजन के काम करने का तरीका भी बहुत दिलचस्प है। इसमें हवा को खींचा जाता है, उसे संपीड़ित किया जाता है, फिर ईंधन के साथ मिलाकर जलाया जाता है और अंत में गर्म गैसों को बाहर निकाला जाता है, जिससे जोरदार थ्रस्ट पैदा होता है। इस प्रक्रिया के हर चरण में अत्यधिक सटीकता और तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता होती है। यही कारण है कि Jet इंजन को बनाने और मेंटेन करने में बहुत मेहनत और विशेषज्ञता की जरूरत होती है। भविष्य में Jet इंजन और भी अधिक उन्नत और शक्तिशाली हो सकते हैं। वैज्ञानिक और इंजीनियर लगातार नए नए तरीकों की खोज कर रहे हैं, जिससे विमान की दुनिया में और भी क्रांति आ सके। थ्रस्ट Jet इंजन की असली ताकत। यह वह बल है जो विमान को हवा में उठाने और उसे आगे बढ़ाने में मदद करता है। Jet इंजन की ताकत को नापने के लिए हम थ्रस्ट शब्द यूज करते हैं। थ्रस्ट को मापने के लिए विशेष उपकरणों का उपयोग किया जाता है जो इंजन की क्षमता को दर्शाते हैं। थ्रस्ट वो बल है जो Jet इंजन को आगे बढ़ाता है। यह बल इंजन के अंदर होने वाली ज्वलन प्रक्रिया से उत्पन्न होता है, जो हवा को तेजी से पीछे की ओर धकेलता है। इसे हम एक अदृश्य धक्के की तरह समझ सकते हैं जो विमान को आगे की तरफ धकेलता है। यह अदृश्य धक्का विमान को गति देता है और उसे उड़ान भरने में सक्षम बनाता है। जितना ज्यादा थ्रस्ट होगा, इंजन उतना ही ताकतवर होगा और विमान उतना ही भारी सामान ले जा सकेगा। थ्रस्ट की मात्रा सीधे इंजन की डिजाइन और उसकी क्षमता पर निर्भर करती है। उदाहरण के लिए बोइंग सात जैसे बड़े विमानों के इंजन हजारों पाउंड बल का थ्रस्ट पैदा करते हैं। यह थ्रस्ट विमान को भारी वजन उठाने और लंबी दूरी तय करने में मदद करता है। Jet इंजन के विभिन्न घटक जैसे कि कंप्रेसर, टरबाइन और नोजल मिलकर थ्रस्ट उत्पन्न करते हैं। इन घटकों का सही संयोजन और उनकी उच्च गुणवत्ता इंजन की कार्यक्षमता को बढ़ाते हैं। इंजीनियर नियमित रूप से Jet इंजन का परीक्षण और विश्लेषण करते हैं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि इंजन अधिकतम थ्रस्ट उत्पन्न कर रहा है और सुरक्षित रूप से काम कर रहा है। भविष्य में Jet इंजन की डिजाइन और तकनीक में और भी सुधार होने की संभावना है, जिससे थ्रस्ट और भी अधिक बढ़ेगा और विमानन उद्योग में नई ऊंचाइयों को छूने में मदद मिलेगी। आसमानी सफर और माइलेज। जब हम कार या बाइक चलाते हैं तो हम अक्सर माइलेज के बारे में सोचते हैं, यानी एक लीटर पेट्रोल में कितने किलोमीटर जा सकते हैं। Jet विमानों के मामले में माइलेज कैलकुलेट करना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि यह बहुत सी चीजों पर निर्भर करता है, जैसे कि विमान का साइज, ऊंचाई और स्पीड। फिर भी औसतन एक Jet विमान एक लीटर ईंधन में लगभग शून्य दशमलव दो से शून्य दशमलव तीन किलोमीटर ही जा सकता है। ईंधन की खपत, एक नजर आंकड़ों पर। जब हम हवाई यात्रा की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है ईंधन की खपत। Jet विमान बहुत अधिक ईंधन का उपयोग करते हैं और यह एक महत्वपूर्ण पहलू है जिसे समझना जरूरी है। आप सोच रहे होंगे कि Jet विमान इतना कम माइलेज देते हैं तो फिर उनका यूज क्यों किया जाता है? यह सवाल वाजिब है क्योंकि Jet विमान की ईंधन खपत बहुत अधिक होती है, लेकिन इसके पीछे कई कारण हैं जो इसे एक आवश्यक परिवहन माध्यम बनाते हैं। इसका जवाब है गति और एफिशिएंसी। Jet विमान हमें बहुत तेजी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा सकते हैं। यह समय की बचत करता है, जो आज के व्यस्त जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा Jet विमान की तकनीक इतनी उन्नत है कि वे ईंधन का अधिकतम उपयोग कर सकते हैं। Jet विमान हमें कम समय में बहुत दूर जाने की सुविधा देते हैं और ये बहुत सारे यात्रियों और सामान को ले जा सकते हैं। यह विशेष रूप से लंबी दूरी की यात्राओं के लिए बहुत उपयोगी है, जहां सड़क या रेल परिवहन संभव नहीं होता। एक विशाल बोइंग सात सौ सैंतालीस।
लगभग 900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकता है, जो इसे सबसे तेज और सबसे प्रभावी परिवहन माध्यमों में से एक बनाता है। इसकी गति और क्षमता इसे अंतर्राष्ट्रीय यात्राओं के लिए आदर्श बनाती है और इसमें 400 से ज्यादा यात्री बैठ सकते हैं। यह एक ही उड़ान में बड़ी संख्या में लोगों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की क्षमता रखता है, जिससे यह न केवल समय की बचत करता है, बल्कि यात्रियों के लिए भी सुविधाजनक होता है। इस प्रकार Jet विमान की उच्च ईंधन खपत के बावजूद उनकी गति, क्षमता और दक्षता उन्हें एक अनिवार्य परिवहन माध्यम बनाती है। यह हमें न केवल तेजी से यात्रा करने की सुविधा देता है, बल्कि हमारे समय और संसाधनों का भी अधिकतम उपयोग करता है। सेक्शन फाइव, Jet इंजन अंदरूनी कहानी। अब आइए समझते हैं कि Jet इंजन काम कैसे करता है। Jet इंजन ज्यादातर चार स्टेप्स में काम करता है: हवा अंदर लेना, दबाना, जलाना और बाहर निकालना। इन चारों स्टेप्स को मिलाकर Jet इंजन वो जबरदस्त ताकत पैदा करते हैं जो विमानों को आसमान में उड़ाती है। यह प्रक्रिया न्यूटन के गति के तीसरे नियम पर आधारित है। हर एक्शन का एक इक्वल और ऑपोजिट रिएक्शन होता है। सेक्शन सिक्स, हवा का स्वागत। इनटेक। Jet इंजन के सबसे आगे एक बड़ा पंखा होता है जिसे इनटेक कहते हैं। जब इंजन चलता है तो यह पंखा बहुत तेजी से घूमता है और अपने सामने की हवा को अंदर खींचता है। यह हवा इंजन के अंदर एक पतले रास्ते से होकर जाती है, जिससे उसकी स्पीड बढ़ जाती है। यह हवा अब दबाने के लिए तैयार होती है। सेक्शन सात, दबाव बढ़ाएँ। कंप्रेसर। इनटेक से गुजरने के बाद हवा कंप्रेसर में जाती है। कंप्रेसर में बहुत सारे ब्लेड लगे होते हैं जो तेजी से घूमते हैं और हवा को दबाते हैं। दबाने से हवा का प्रेशर और तापमान दोनों बढ़ जाते हैं, जिससे वो जलने के लिए तैयार हो जाती है। यह दबी हुई हवा अब दहन कक्ष में प्रवेश करती है। सेक्शन आठ, आग का खेल, दहन कक्ष। दहन कक्ष में दबी हुई हवा को ईंधन के साथ मिलाया जाता है और इस मिश्रण को जलाया जाता है। जलने से बहुत ज्यादा गर्मी और ऊर्जा पैदा होती है, सिसेतिस, जिससे गैसों का आयतन बहुत तेजी से बढ़ता है। यह गर्म और फैलती हुई गैसें अब इंजन के पीछे के हिस्से की ओर बढ़ती हैं। यह प्रक्रिया इंजन को जरूरी ताकत देती है।
सेक्शन 9, शक्ति का स्रोत, टरबाइन। दहन कक्ष से निकलने वाली गर्म गैसें टरबाइन से होकर गुजरती हैं। टरबाइन में बहुत सारे ब्लेड होते हैं जो गर्म गैसों के बहाव के कारण घूमते हैं। टरबाइन का घूमना इंजन के आगे लगे पंखे और कंप्रेसर को ताकत देता है, जिससे यह प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। अंत में गर्म गैसें इंजन के पीछे के हिस्से से बहुत तेजी से बाहर निकलती हैं, जिससे विमान को आगे की ओर धक्का मिलता है। सेक्शन 10, आसमान की ऊंचाइयों तक। तो दोस्तों, यही है Jet इंजन की कहानी। ये कमाल की मशीनें हमें दुनिया को नए सिरे से देखने का मौका देती हैं और हमें उन ऊंचाइयों तक ले जाती हैं जिनके बारे में हमने सोचा भी नहीं होगा। अगली बार जब आप किसी Jet विमान को आसमान में उड़ते हुए देखें तो जरा सोचिएगा कि इसके पीछे कितनी मेहनत और टेक्नोलॉजी लगी हुई है। मुझे उम्मीद है कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी।